नमस्कार, इस विशेष बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं शहला निगार और मेरे साथ हैं मेरे सहयोगी शरद, जो साइन लैंग्वेज में आप तक समाचार पहुंचाएंगे। तो बुलेटिन की शुरुआत करें, लेकिन उससे पहले आइए एक नजर डालेंगे सुर्खियों पर। उर्वरक में आत्मनिर्भरता की तरफ एक और बड़ी उपलब्धि, नैनो यूरिया के बाद अब नैनो डीएपी को मिली मंजूरी। प्रधानमंत्री ने कहा, नैनो डीएपी उर्वरक को मंजूरी दिए जाने से किसानों को होगा अत्यधिक लाभ। जी20 बैठकों के हिस्से के रूप में वित्तीय समावेशन के लिए वैश्विक भागीदारी पर दो दिवसीय बैठक सोमवार से हैदराबाद में होगी। बैठक से इतर ग्लोबल साउथ के उभरते हुए देशों के बीच ज्ञान और अनुभवों के आदान प्रदान पर समूह सत्र का किया गया आयोजन। मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान ने लाडली बहना योजना का किया शुभारंभ। योजना के तहत महिलाओं को एक हजार रुपए की मासिक सहायता दी जाएगी। राज्य सरकार ने योजना के लिए बजट में आठ हजार करोड़ रुपए का किया है प्रस्ताव। गोवा में आयोजित विश्व टेबल टेनिस star contender गोवा 2023 table tennis tournament का हुआ समापन। केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने माता-पिता से किया आह्वान, कहा अपने बच्चों को केवल किताबी कीड़ा ना बनाएं, उन्हें खेल और फिटनेस के लिए भी समय देने के लिए करें प्रोत्साहित। अमेरिकी विदेश विभाग के प्रधान उप प्रवक्ता वेदांत पटेल ने भारत अमेरिका को बताया एक दूसरे का पक्का साझेदार। कहा, रक्षा क्षेत्र हो या आतंकवाद से मुकाबला, दोनों देश हर क्षेत्र में एक दूसरे के मजबूत साझेदार। वुमेन प्रीमियर लीग में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु का सामना दिल्ली कैपिटल्स से जारी। दिल्ली ने बेंगलुरु के सामने जीत के लिए रखा 224 रनों का लक्ष्य। दूसरे मैच में यूपी वॉरियर्स और गुजरात जॉइंट्स होंगे आमने सामने।
और आइए अब खबरों को देखेंगे विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि नैनो तरल डीएपी उर्वरक को मंजूरी दिए जाने से किसानों का जीवन सुगम होगा। प्रधानमंत्री ने रसायन और उर्वरक मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया के एक ट्वीट के जवाब में ये बात कही है। मनसुख मांडविया ने कहा कि नैनो यूरिया के बाद अब नैनो डीएपी को मंजूरी मिल गई है। कृषि मंत्रालय ने इसे मंजूरी देकर अधिसूचित भी कर दिया है। मनसुख मांडविया ने कहा कि इससे किसानों के जीवन में बड़ा बदलाव आएगा और आत्मनिर्भर भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दृष्टिकोण को मूर्त रूप देने में इससे मदद मिलेगी। नैनो डीएपी का उत्पादन उर्वरक निगम इफ्को द्वारा किया जाएगा और ये देश की कृषि और अर्थव्यवस्था के लिए एक क्रांतिकारी परिवर्तन सिद्ध होगा। और ओडिशा के पूर्व मुख्यमंत्री बीजू पटनायक की आज 106वीं जन्म जयंती है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट करके कहा है कि मैं एक उल्लेखनीय नेता बीजू बाबू की जयंती पर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। उनका व्यक्तित्व गतिशील और बहुआयामी था। उन्होंने ओडिशा की प्रगति में अद्वितीय योगदान दिया था। आपातकाल से लड़ने में उनकी भूमिका उल्लेखनीय है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बजट उपरांत वेबिनार को वो लगातार संबोधित कर रहे हैं। प्रधानमंत्री कल सुबह 10 बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से स्वास्थ्य और चिकित्सा अनुसंधान पर वेबिनार को संबोधित करेंगे। केंद्र सरकार केंद्रीय बजट 2023-24 में घोषित विभिन्न योजनाओं और पहलुओं के प्रभावी कार्यान्वयन के लिए विचारों और सुझावों को एकत्रित करने के लिए वेबिनार आयोजित कर रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल सुबह 10 बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से स्वास्थ्य और चिकित्सा अनुसंधान पर बजट के बाद सत्र को संबोधित करेंगे। ये वेबिनार बजट के बाद के 12 वेबिनार की श्रृंखला का एक हिस्सा है। केंद्रीय बजट 2023-24 सात प्राथमिकताओं पर आधारित है। समावेशी विकास सरकार की प्राथमिकताओं में से एक है। वेबिनार में एक सौ सत्तावन नए नर्सिंग कॉलेजों की स्थापना, आईसीएमआर प्रयोगशालाओं में सार्वजनिक और निजी चिकित्सा अनुसंधान को प्रोत्साहन देना और चिकित्सा उपकरणों के लिए फार्मा इनोवेशन और बहुआयामी बहुविषयक पाठ्यक्रमों से संबंधित बजट घोषणाएं शामिल होंगी। वेबिनार में संबंधित केंद्र सरकार के मंत्रालयों, विभागों, राज्य, केंद्र शासित प्रदेश सरकारों के स्वास्थ्य विभागों से आए कई विषय विशेषज्ञ, उद्योगों, संघों के प्रतिनिधि, निजी मेडिकल कॉलेज, अस्पताल और संस्थान से जुड़े लोग हिस्सा लेंगे। ये लोग बजट घोषणाओं के बेहतर कार्यान्वयन के लिए अपने सुझाव देंगे।
और ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने भुवनेश्वर में बीजू पटनायक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर डकोटा विमान सार्वजनिक प्रदर्शन के लिए अनावरण किया। मुख्यमंत्री कार्यालय के अनुसार प्रतिष्ठित डकोटा विमान ओडिशा के दिवंगत पूर्व मुख्यमंत्री बीजू पटनायक द्वारा स्थापित तत्कालीन कलिंगा एयरलाइंस का था। और देश भर में जी ट्वेंटी बैठकों के क्रम में वित्तीय समावेशन के लिए वैश्विक भागीदारी विषय पर कल से हैदराबाद में दो दिवसीय बैठक शुरू होगी। इस बैठक से पहले शनिवार को भारत और वैश्विक दक्षिण साझा भविष्य के लिए एक दृष्टि विषय पर चिंतन हुआ। जी ट्वेंटी में भारत के मुख्य समन्वयक हर्षवर्धन श्रृंगला ने अपने संबोधन में कहा कि भारत जी ट्वेंटी सहित सभी देशों के साथ बेहतरीन नीतियों और अनुभवों को साझा करने के लिए तैयार है ताकि दुनिया के देश 2030 तक सतत विकास लक्ष्यों को हासिल कर सकें। उन्होंने डिजिटल डिवाइड को कम करने की जरूरत पर भी बल दिया। उद्योग और वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल ने विश्वास व्यक्त किया है कि इस वर्ष देश से वस्तु और सेवा निर्यात बढ़कर साढ़े सात सौ अरब डॉलर हो जाएगा। उन्होंने कहा कि चालू वित्त वर्ष में फरवरी तक का कुल निर्यात पिछले पूरे वित्त वर्ष के मुकाबले अधिक रहा है। गोयल ने कल नई दिल्ली में रायसीना संवाद में कहा कि संधारणीयता और गुणवत्ता पर अधिक ध्यान देकर भारत आने वाले समय में निर्यात बढ़ा सकता है। उन्होंने कहा कि सरकार गुणवत्ता के प्रति जागरूकता बढ़ाने के प्रयास कर रही है और अब तक 440 उत्पादों के लिए गुणवत्ता नियंत्रण आदेश जारी किए जा चुके हैं। गोयल ने कहा कि अगले दो वर्षों में सरकार गुणवत्ता नियंत्रण आदेशों की संख्या बढ़ाकर 2000 तक करेगी ताकि गुणवत्ता के साथ कोई समझौता ना हो। उन्होंने कहा कि देश में व्यापार और निवेश के लिए अनुकूल माहौल है। गोयल ने यह भी कहा कि खासकर सेमीकंडक्टर में निवेश के लिए कई कंपनियां सरकार के साथ बातचीत कर रही हैं। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने export credit guarantee corporation of India limited के कॉरपोरेट मुंबई कार्यालय का उद्घाटन किया। ईसीजीसी का मूल रूप से एक निर्यात प्रोत्साहन संगठन है जो भारतीय निर्यातकों की प्रतिस्पर्धात्मकता को बेहतर बनाने के लिए ऋण बीमा कवर प्रदान करता है।
मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज प्रदेश की महिलाओं के लिए लाडली बहना योजना की शुरुआत की। लाडली बहना योजना के तहत प्रदेश की महिलाओं को हर महीने एक हजार रुपये मिलेंगे। सीएम शिवराज ने भोपाल के जम्बूरी मैदान में खुद अपने हाथ से भोपाल की रसूली बेलदार की कविता मस्तेरिया का योजना का पहला फॉर्म भरकर महत्वाकांक्षी मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना लॉन्च की। समारोह को संबोधित करते हुए शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि बेटी कोई बोझ नहीं है, बल्कि उसको वरदान बनाना है। हमारे देश में माँ, बहन और बेटियों का हमेशा बहुत सम्मान रहा है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ दो दिवसीय लखनऊ कौशल महोत्सव के समापन समारोह में शामिल हुए। उन्होंने कहा कि जब राष्ट्रीय कौशल मिशन की घोषणा की गई थी तब लोगों को लगा कि इससे क्या होगा। आज इसने करोड़ों नौजवानों की भावनाओं को उड़ान, पहचान और मंच दिया है। ऐसा लगा कि इंडस्ट्री और इंस्टीट्यूशन का आपसी समन्वय उस युवा को अपने लिए नए मौके तलाशने का एक अवसर प्रदान कर रहा है। केंद्रीय युवा कार्यक्रम और खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने गोवा में आयोजित विश्व टेबल टेनिस star contender गोवा 2023 table tennis tournament के समापन समारोह में भाग लिया। Doctor Shyama Prasad Mukherjee indoor stadium में खिलाड़ियों और दर्शकों को संबोधित करते हुए अनुराग सिंह ठाकुर ने कहा कि माता-पिता अपने बच्चों को केवल किताबी कीड़ा ना बनाएं, उन्हें खेल और फिटनेस के लिए भी टाइम देने के लिए प्रोत्साहित करें। और दिल्ली में आज हुमायूं के मकबरे के सामने सुंदर नर्सरी में केमिकल और फर्टिलाइजर्स मंत्रालय ने हेल्थ हेरिटेज वॉक का आयोजन किया। इसमें प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना से जुड़े अधिकारी और टीम ने सुंदर नर्सरी का हेरिटेज वॉक किया। इस कार्यक्रम का नाम जन औषधि विरासत के साथ हेल्थ हेरिटेज वॉक रखा गया। मौका जन औषधि दिवस के पांचवें दिन का भी है, जब इस आयोजन को रखा गया है। और केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने आज पंजाब के पटियाला में नीट पीजी परीक्षा केंद्र का दौरा किया और व्यवस्थाओं का जायजा लिया। इस दौरान मनसुख मांडविया ने छात्रों के परिजनों से भी मुलाकात की। मनसुख मांडविया ने कहा कि छात्रों के परिजन परीक्षा केंद्र पर की गई व्यवस्था से संतुष्ट और प्रसन्न दिखाई दिए। मनसुख मांडविया ने छात्रों के उज्जवल भविष्य के लिए शुभकामनाएं भी दी। केंद्रीय विधि एवं न्याय मंत्री किरेन रिजिजू ने भुवनेश्वर में सेंट्रल गवर्नमेंट लॉ अधिकारियों के सम्मेलन को संबोधित किया। अपने संबोधन में किरेन रिजिजू ने कहा कि कोई भी राजनीतिक दल भारत की न्यायपालिका की योग्यता पर सवाल नहीं उठा सकता है।
इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच ने गौ हत्या को लेकर तल्ख टिप्पणी की है। बेंच ने हिंदू धार्मिक ग्रंथों का हवाला देते हुए कहा है कि गाय की हत्या करने वाला व्यक्ति नरक में जाता है। पीठ ने केंद्र सरकार से गौ हत्या पर प्रतिबंध लगाने और इसे संरक्षित पशु घोषित करने के लिए राष्ट्रव्यापी कानून बनाने के लिए भी कहा है। इलाहाबाद हाईकोर्ट के जस्टिस शमीम अहमद ने एक मवेशी की हत्या के आरोपी व्यक्ति की याचिका पर सुनवाई करते हुए कहा कि सभी धर्मों का सम्मान करना महत्वपूर्ण है क्योंकि भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है। जस्टिस अहमद ने कहा कि हिंदू धर्म सहित सभी धर्मों का सम्मान किया जाना चाहिए, जो मानता है कि गाय की रक्षा और सम्मान किया जाना चाहिए क्योंकि ये दैवीय और प्राकृतिक भलाई का प्रतिनिधित्व करती है। और यूपी के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने हाईकोर्ट की इस टिप्पणी पर कहा है कि वो अदालत का सम्मान करते हैं और गौहत्या पर अदालत के फैसले का सम्मान किया जाएगा। तमिलनाडु में बिहार के श्रमिकों के कथित उत्पीड़न के मामले में तथ्यों का पता लगाने के लिए बिहार के चार आईएएस अधिकारियों की टीम तमिलनाडु पहुँच गई है। अधिकारियों की टीम ने तमिलनाडु के मुख्य सचिव, डीजीपी और अन्य अधिकारियों के साथ मुलाकात कर स्थिति के बारे में जानकारी ली। इसके साथ ही टीम बिहार के मजदूरों से उनकी समस्याएँ भी जानेगी ताकि पूरी हकीकत मालूम हो सके। विपक्ष की मांग पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस जाँच कमेटी को तमिलनाडु भेजा है। और दिल्ली में विजय चौक से निर्माण भवन शुरू हुए वॉकथॉन में 500 से अधिक महिलाओं ने वॉकथॉन में भाग लिया। इस वॉकथॉन में राम मनोहर लोहिया अस्पताल और लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज के डॉक्टरों और नर्सों ने भी भाग लिया। स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा स्वस्थ महिलाएँ, स्वस्थ भारत शीर्षक वाले वॉकथॉन का उद्देश्य शारीरिक रूप से सक्रिय होने के लाभों के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। पीएम मोदी द्वारा शुरू किए गए फिट इंडिया मूवमेंट के तहत पिछले महीने डेढ़ लाख आयुष्मान भारत स्वास्थ्य केंद्रों पर साइकिल रैली का आयोजन किया गया। ये कार्यक्रम महिला दिवस से पहले मनाया जाता है। इसका उद्देश्य शारीरिक व्यायाम को बढ़ावा देना है ताकि हृदय रोग, हाइपरटेंशन, डायबिटीज के मामलों को कम किया जा सके। और पहला नौसेना कमांडर सम्मेलन 2023 कल शुरू होगा। इस सम्मेलन के माध्यम से नौसेना कमांडर सुरक्षा से जुड़े महत्वपूर्ण मुद्दों पर सरकार के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ संस्थागत स्तर पर विचार विमर्श करेंगे। कमांडर सम्मेलन का पहला चरण पहली बार स्वदेश में निर्मित विमान वाहक पोत आईएनएस विक्रांत में समुद्र में आयोजित होगा। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह पहले दिन आईएनएस विक्रांत पर नौसेना कमांडरों को संबोधित करेंगे। प्रमुख रक्षा अध्यक्ष तथा भारतीय सेना और वायुसेना के प्रमुख भी अगले दिन नौसेना कमांडरों से बातचीत करेंगे। नौसेना प्रमुख अन्य कमांडरों के साथ पिछले छह महीने में नौसेना की ओर से शुरू की गई संचालन, प्रशिक्षण और प्रशासनिक गतिविधियों की समीक्षा करेंगे। भविष्य की महत्वपूर्ण गतिविधियों पर भी चर्चा होगी। सम्मेलन के दौरान नौसेना कमांडरों को अग्निपथ योजना की नवीनतम स्थिति से अवगत कराया जाएगा। ये योजना पिछले वर्ष नवंबर में लागू की गई थी। और सिकंदराबाद के कॉलेज ऑफ डिफेंस मैनेजमेंट में general Rawat India Australia young officers exchange programme के दो दिवसीय उद्घाटन संस्करण में ऑस्ट्रेलिया और भारत के 15-15 अधिकारियों ने भाग लिया। रियर एडमिरल संजय दत्त ने अधिकारियों को आपसी समझ विकसित करने और उभरती सुरक्षा चुनौतियों को सामूहिक रूप से सामना करने के लिए किया। उत्तर प्रदेश सरकार ने इलेक्ट्रिक वाहनों को बढ़ावा देने के लिए बड़ा निर्णय किया है। उत्तर प्रदेश में अब ईवी खरीद पर कोई भी टैक्स नहीं लगेगा और ना ही कोई रजिस्ट्रेशन फीस देनी होगी। उत्तर प्रदेश सरकार ने इस संबंध में पूर्व में जारी एक अधिसूचना को संशोधित कर दिया है। इसके अंतर्गत तीन साल तक का टैक्स और रजिस्ट्रेशन फीस नहीं देनी होगी। वहीं प्रदेश में ही निर्मित इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की खरीद पर यह छूट अब पाँच साल तक मान्य होगी। सरकार की ओर से सभी जनपदों के आरटीओ को भी तत्काल प्रभाव से निर्देशों का अनुपालन सुनिश्चित करने के आदेश दिए गए हैं। और धन की कमी से जूझ रहे रियल एस्टेट प्रोजेक्ट्स के लिए वित्त मंत्रालय का स्वामी फंड बड़ी राहत के तौर पर उभरा है। स्वामी फंड से अब तक 20,500 से अधिक घरों का निर्माण हो चुका है और अगले तीन साल में इक्यासी हजार नए घर बनने का अनुमान है। रियल एस्टेट सेक्टर के विशेषज्ञों के मुताबिक स्वामी फंड रुके हुए प्रोजेक्ट्स को पूरा करने में वरदान साबित हुआ है। और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने नई दिल्ली में मेगा वॉकाथॉन कार्यक्रम वॉक फॉर हेल्थ का आयोजन किया। ये कार्यक्रम विजय चौक से शुरू होकर निर्माण भवन में संपन्न हुआ। इस वॉकाथॉन में 500 से अधिक लोगों ने हिस्सा लिया। देश भर के जिला मुख्यालयों पर स्वस्थ महिला स्वस्थ भारत की थीम के तहत साइक्लोथॉन का भी आयोजन किया जा रहा है। ये स्वस्थ जीवन के बारे में जागरूकता को बढ़ावा देने वाले अभियान स्वस्थ मन स्वस्थ घर के हिस्से के रूप में की जा रही पहल है।
और उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में फुल्लनपुर क्रॉसिंग पर स्थित मुख्तार अंसारी गैंग के सदस्य रहे कमलेश सिंह प्रधान के घर को ध्वस्त कर दिया गया है। इस मौके पर भारी संख्या में पुलिस व प्रशासन के अधिकारी और कर्मचारी मौजूद रहे। अवैध रूप से बने इस मकान को गिराने के लिए गाजीपुर के डीएम ने मई 2022 में आदेश जारी किए थे। हालाँकि कमलेश सिंह प्रधान की मृत्यु कुछ साल पहले हो चुकी है। वहीं प्रशासनिक अधिकारियों के मुताबिक फुल्लनपुर रेलवे क्रॉसिंग पर बने इस मकान के निर्माण में न केवल मानकों का उल्लंघन किया गया है, बल्कि बिना नक्शा पास कराए इतनी बड़ी इमारत खड़ी कर दी गई। और जम्मू कश्मीर के पुलिस महानिदेशक दिलबाग सिंह ने कहा है कि आतंकवाद को खत्म करने के प्रति सुरक्षा बलों के संकल्प के कारण जम्मू कश्मीर में आतंकवाद लगातार कम हो रहा है, लेकिन पाकिस्तान राज्य में और अधिक आतंकवादियों और हथियार और नशीले पदार्थ भेजने की लगातार कोशिश कर रहा है। राज्य के शीर्ष पुलिस अधिकारियों ने शुक्रवार को पुंछ जिले में नियंत्रण रेखा के पास नशीले पदार्थों के एक तस्कर के घर से सात किलो हेरोइन, दो करोड़ रुपए से अधिक की नकदी और गोला बारूद की बरामदगी को एक बड़ी सफलता बताया है। उन्होंने कहा है कि सुरक्षा बल जम्मू कश्मीर में आतंकवाद को जड़ से समाप्त करने के लिए व्यापक कार्रवाई कर रहे हैं। दिलबाग सिंह ने कहा कि पुलिस ने भूमिगत और ओवरग्राउंड चैनलों की मदद से घुसपैठ को नियंत्रित किया। और दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल की एक टीम ने कल देर रात कुतुब मीनार के पास एक एनकाउंटर के दौरान नीरज नाम के एक वांछित अपराधी को पकड़ा है। दिल्ली पुलिस के मुताबिक अपराधी के खिलाफ करीब दो दर्जन मामले दर्ज हैं। महाराष्ट्र के यवतमाल में भूमिगत पानी की पाइपलाइन फटने की घटना कैमरे में कैद हो गई है। चौंकाने वाले वीडियो में देखा जा सकता है कि पानी जमीन फाड़कर स्पीड से ऊपर की तरफ आ रहा है। दरअसल यहाँ शनिवार को सड़क के बीचों बीच पानी की पाइपलाइन फट गई। पाइपलाइन फटने से सड़कें खुल गईं और स्कूटर सवार एक महिला पानी के तेज बहाव में फंस गई। घटना यवतमाल विदर्भ हाउसिंग सोसाइटी के पास हुई। सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे इस वीडियो में देखा जा सकता है कि जमीन के नीचे से जबरदस्ती पानी फूटने के बाद सड़क धंस गई है। घटना के बाद इलाके में पानी भर गया है।
और अब बात करेंगे होली की। ब्रज में होली की धूम मची हुई है। हर कोई भगवान राधा कृष्ण के प्रेम स्वरूप खेली जाने वाली इस होली के रंग में रंगना चाहता है। होली की इस मस्ती में विदेशी श्रद्धालु भी खुद को डूबने से नहीं रोक पाए। विदेशी भक्तों ने वृंदावन में जमकर फूलों की होली खेली। और मेरठ की जेल में बंदियों द्वारा हर्बल गुलाल बनाया गया है। चुकंदर, पालक, गेंदे और गुलाब के फूलों को मिश्रित करके हर्बल गुलाल बनाया गया है। मेरठ जेल के वरिष्ठ जेल अधीक्षक राकेश कुमार ने बताया कि इस गुलाल से त्वचा पर दुष्प्रभाव नहीं पड़ता है। इस बार सभी कैदी और अधिकारी इन्हीं गुलाल से होली खेलेंगे। महाराष्ट्र के नासिक में होली से पहले कलाकार महाराष्ट्र के अनूठी फूल जैसी संरचना वाली मिठाई बना रहे हैं। इन मिठाइयों को बनाने वाले एक कलाकार ने बताया कि फूल जैसी मिठाई को हरगंगन कहते हैं और इन्हें विशेष रूप से होली के दिन इस्तेमाल किया जाता है। ये मिठाई दिखने में ज़रूर फूल जैसी लगती है, लेकिन इसे खाया जाता है। इसमें शक्कर, नींबू और रंग होता है। तो भारत में मिठाइयाँ हर त्योहार का महत्वपूर्ण हिस्सा रही हैं। सेवई पारंपरिक रूप से ईद पर तैयार की जाती है। उसी तरह गुझिया होली के पर्व की खासियत है। त्योहार से पहले लखनऊ के एक दुकान ने मीठी डिश को अनोखा मोड़ देते हुए बाहुबली गुजिया बनाई है। यही नहीं, दुकान ने डेढ़ किलो वजनी विशाल बाहुबली गुजिया बनाने की प्रतियोगिता का आयोजन भी किया। गुजिया का आकार करीब चौदह इंच है। आमतौर से एक गुजिया चार इंच लंबी होती है। गुजिया में बादाम, पिस्ता, खोया, चीनी और केसर भरा गया है। प्राचीन नगरी काशी अनोखे व्यंजनों और परंपराओं के लिए विख्यात है। रंग भरी एकादशी के अगले दिन शनिवार को कुछ ऐसा आयोजन हुआ जिसमें जन सैलाब उमड़ पड़ा। जी हाँ, मणिकर्णिका घाट पर लोगों ने चिता भस्म के साथ होली का त्योहार मनाया। एक तरफ चिताएँ धधकती रहीं तो दूसरी ओर बुझी चिताओं की भस्म से जमकर साधु संत और भक्त होली खेलने में रमे रहे। ढोल, मजीरे और डमरुओं की थाप के बीच भक्तगण जमकर झूमे और हर हर महादेव के उद्घोष से महाशमशान गूंजता रहा। मान्यता है कि गौना कराने के दूसरे दिन बाबा विश्वनाथ ने महाशमशान पर अपने गणों के साथ होली खेली थी।
और अब बात विश्व पुस्तक मेले की। नई दिल्ली में इस मेले का आज आखिरी दिन है। लोग यहाँ पर पीएम मोदी की तस्वीर के साथ जमकर सेल्फी ले रहे हैं। संसद ने भी मेले में अपनी प्रदर्शनी लगाई है। इसमें संविधान से लेकर बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर की प्रतिमा आकर्षण का केंद्र बनी हुई है। प्रदर्शनी में संसद की संपूर्ण जानकारी के साथ संसद के पुस्तकालय ने भी पुस्तकें प्रदर्शित की हैं। अब अंतर्राष्ट्रीय खबर, अमेरिका के दक्षिण और उत्तर पूर्व इलाके में जबरदस्त तूफान की वजह से अब तक सात लोगों की मौत हो चुकी है। अधिकारियों ने बताया है कि तूफान और भारी बारिश के कारण करीब 10 लाख लोगों के घरों में अंधेरा छा गया। राष्ट्रीय मौसम सेवा के मुताबिक शक्तिशाली तूफान पूर्वोत्तर की ओर बढ़ रहा है। दक्षिण पूर्वी मिशिगन पूर्व से लेकर न्यूयॉर्क राज्य तक भारी हिमपात और ओले गिरने की संभावना जताई गई है। वहीं मध्य न्यूयॉर्क और दक्षिणी न्यू इंग्लैंड के कुछ हिस्सों में एक फुट से अधिक बर्फ गिरने की बात कही गई है। खबर खेल की है। विमेन प्रीमियर लीग के पहले सीजन के दूसरे मुकाबले में आज रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और दिल्ली कैपिटल सामने सामने हैं। पहले बल्लेबाजी करते हुए मैग लैनिंग की कप्तानी वाले दिल्ली कैपिटल्स ने आरसीबी को जीत के लिए 224 रनों का लक्ष्य दिया है। दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से शेफाली शर्मा ने शानदार 111 रनों की पारी खेली, जबकि मैग लेनिंग ने बहत्तर रन बनाए। ताज़ा जा, प्राप्त जानकारी तक रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने सात विकेट के नुकसान पर 111 रन बना लिए हैं। वुमेन प्रीमियर लीग में आज दिन के दूसरे मुकाबले में यूपी वॉरियर्स और गुजरात जॉइंट्स सामने सामने होंगे। गुजरात जॉइंट्स को पहले मैच में मुंबई के खिलाफ हार का सामना करना पड़ा था। मुंबई के खिलाफ हुए मैच में गुजरात की पारी के पहले ही ओवर में उनकी कप्तान बेथ मूनी के घुटने में चोट लग गई थी। वॉरियर्स की कप्तानी एलिसा हीली कर रही हैं। तो इसी के साथ इस विशेष बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। मुझे शरद और हमारी पूरी टीम को दीजिए अनुमति। नमस्कार।